Hello my dear students, welcome to I deserve academy. ये एक वीडियो लेक्चर्स का यूट्यूब चैनल है जो आपको इंजीनियरिंग्स के लेक्चर्स प्रोवाइड कराएगा। फ़िलहाल हम electrical engineering के लेक्चर्स इसमें डाल रहे हैं, तो आप इसे सब्सक्राइब करिए और इसका फ़ायदा उठाइए। मोस्टली यहाँ जो लेक्चर्स होंगे वो आपको हिंदी में मिलेंगे ताकि आप आसानी से समझ सकें, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अभी भी ऐसे हैं जो हिंदी मीडियम से हैं, जो इंजीनियरिंग कर रहे हैं या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग कर रहे हैं, तो उन सभी की मदद के लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट एक स्टडी मटेरियल आपके लिए अवेलेबल है। ठीक है, तो आज हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो है Synchronous machine. ठीक है, Synchronous machine अपने आप में अपने को समझाता है क्या मशीन वर्ड हमें बताता है कि ये मशीन है, और ख़ासकर यहाँ इस केस में ये एक रोटेटिंग मशीन है। हमें ये पता है कि मशीन क्या करती है। मशीन वो चीज़ है जो इंसान का काम आसान करे। तो यहाँ पर ये एक रोटेटिंग मशीन है जो कि सिंक्रोनस स्पीड से घूमेगी। सबसे पहले तो मैं आपको समझा दूँ सिंक्रोनस का मतलब क्या होता है। सिंक्रोनस का मतलब है कि जब कोई भी दो इवेंट या कोई भी दो घटनाएँ सेम टाइम पर बार-बार हो रही हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं कि वो दोनों घटनाएँ क्या हैं, सिंक्रोनाइज्ड हैं या सिंक्रोनाइजेशन में हैं। यहाँ पर वो दो चीज़ें या वो दो घटनाएँ क्या हैं, एक तो है एयर गैप में मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, एयर गैप की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी सिंक्रोनस स्पीड से घूम रही है, साथ साथ जो रोटर है वो भी सिंक्रोनस स्पीड से घूम रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Synchronous machine को हम दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक सिंगल Synchronous machine को उसे synchronous generator की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सेम मशीन को सिंक्रोनस मोटर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज जो हम देखेंगे वो synchronous generator है। ठीक है, तो सबसे पहले तो synchronous generator के बारे में मैं कहना चाहूँगा कि पहली बात तो ये कि वो सिंक्रोनस स्पीड पे घूमेगा, और सिंक्रोनस स्पीड का फॉर्मूला हम कैसे देते हैं, one twenty F by P. यहाँ पर एफ क्या है, सप्लाई की फ्रिक्वेंसी। सप्लाई की फ्रिक्वेंसी क्या हो या वो फ्रिक्वेंसी जो हम जनरेट कर रहे हैं वो एफ, और पी क्या है, नंबर ऑफ पोल्स। ठीक है ना। सिंक्रोनस स्पीड या सिंक्रोनस स्पीड का ये फॉर्मूला कहाँ से आया हमें पता है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में हम देख चुके हैं। थ्री फेज इंडक्शन मोटर में हमने क्या देखा था कि अगर थ्री फेज बैलेंस्ड वाइंडिंग को आप थ्री फेज बैलेंस सप्लाई दें तो आपको क्या मिलेगा, एक सिंक्रोनसली रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड मिलेगी। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी एयर गैप में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, क्योंकि इसका synchronous generator का स्टेटर भी थ्री फेज बैलेंस्ड वाइंडिंग के लिए बांधा हुआ या बाउंडेड होता है। ठीक है, जनरेटर आ रहा है इस के नाम में, तो जनरेटर क्या, जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। ठीक है, तो हमें क्योंकि जनरेट करनी है पचास हर्ट्ज़ पे, अब पचास हर्ट्ज़ पे अगर ये जनरेट करनी है, ये बात फिक्स है, क्योंकि पूरे इंडिया में अपनी कंट्री में जो सप्लाई कंज्यूम हो रही है इलेक्ट्रिक सप्लाई, वो किस फ्रिक्वेंसी पे कंज्यूम हो रही है, पचास हर्ट्ज़ पे। तो नंबर ऑफ पोल्स कितने होने चाहिए जनरेटर में, ये बात डिपेंड करेगी किस पे, उसकी speed पे। अब ये थोड़ी सोचने वाली बात है कि अगर फ्रिक्वेंसी फिक्स है तो speed पे नंबर ऑफ पोल्स डिपेंड क्यों कर रहे हैं, ये हम आगे देखेंगे, क्योंकि अलग-अलग अल्टरनेटर्स के केस में अलग-अलग speed पे वो ज़्यादा अच्छे से काम करते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें नंबर ऑफ पोल्स भी डिसाइड करने होते हैं। सबसे पहले इस फॉर्मूले को अगर मैं दोबारा से लिखूं तो मैं अपन उसको इस तरीके से लिख सकते हैं, P equals to one twenty F by N. अगर यहाँ पे speed कम होगी तो नंबर ऑफ पोल्स ज़्यादा होंगे, अगर speed ज़्यादा होगी तो नंबर ऑफ पोल्स कम होंगे। ठीक है ना, ये बात हमें इस फॉर्मूले से समझ में आती है। अब speed के आधार पर जनरेटर्स को दो भागों में बांटा गया है। दो तरह के जनरेटर होते हैं speed के आधार पर। पहला तो क्या, Hydro alternator, और दूसरा turbo alternator. Hydro alternator जो हैं ये बेस्ट काम करते हैं किस पे, लो speed पे। ठीक है, और turbo alternator जो है ये बेस्ट काम करते हैं हाई speed पे। किस आधार पर ये बेस्ट काम कर रहे हैं, क्योंकि Hydro alternator को चलाने के लिए जो hydal turbine है उसकी efficiency बेस्ट आती है कब, जब वो लो speed पर काम करती है, क्योंकि अल्टरनेटर को अल्टीमेटली टरबाइन के द्वारा ही घुमाना पड़ेगा, तो टरबाइन जिस speed पर चलेगी उसी speed का अल्टरनेटर भी होना चाहिए, और अगर अल्टरनेटर की speed लो होगी तो उसमें नंबर ऑफ पोल्स ज़्यादा होंगे। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से जो turbo alternator है इसको घुमाने वाली या इसको चलाने वाला प्राइम मूवर क्या है, steam turbine. अब steam turbine जो है वो एक हाई टॉर्क या high speed जनरेट कर सकती है, और ये बेस्ट efficiency के साथ काम करती है कब, जब speed हाई होती है। इसलिए अगर speed हाई है तो नंबर ऑफ पोल्स कम होंगे, तो turbo alternator में नंबर ऑफ पोल्स कम होते हैं। Hydro alternator की लो speed कितनी लो होती है, ढाई सौ से तीन सौ आर पी एम तक ये बेस्ट efficiency के साथ वर्क करता है। और turbo alternator की हाई स्पीड कितनी हाई होती है? अप्रोक्सीमेटली तीन हज़ार आर पी एम पर ये बेस्ट efficiency के साथ काम करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Hydro alternator. Hydro alternator जो है ये हमें पता है कि लो स्पीड पे बेस्ट काम करते हैं। बेस्ट efficiency कब आएगी? जब ये लो स्पीड पे काम करेंगे। तो लो स्पीड पे काम करेंगे तो number of poles and coils क्या होंगे? ज़्यादा। ये हमने देखे हैं कहाँ से, P बराबर one twenty F by N. अगर एन होगा कम तो P होगा ज़्यादा। ठीक है, नंबर ऑफ पोल्स ज़्यादा होंगे तो उन पोल्स को एक्साइट करने के लिए नंबर ऑफ कॉइल्स भी ज़्यादा होंगी। ठीक है, तो क्योंकि नंबर ऑफ पोल्स ज़्यादा हैं तो उन सबको बिठाने के लिए, रोटर पे पोल्स को जमाने के लिए या नंबर ऑफ पोल्स रोटर के सरकमफेरेंस पर अकोमोडेट करने के लिए कि वो उस पर मा जाए, डायामीटर ज़्यादा होना चाहिए। आप यहाँ फिगर में भी देख सकते हैं क्या कि डायामीटर जो है रोटर का वो कितना है इन पोल्स को जमाने के लिए। एक अगर मैं रफ कैलकुलेशन आपको करके बताऊं तो नंबर ऑफ पोल्स 50 हर्ट्ज़ के लिए और स्पीड अगर मान लो हम 250 आरपीएम मान लेते हैं, पाँच, फाइव टू जा टेन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, चौबीस पोल्स होंगे अगर वो 250 आरपीएम की स्पीड पर रोटेट कर रहा है हमारा Hydro alternator. और भी कम स्पीड के Hydro alternator भी होते हैं। यहाँ जो आप देख रहे हैं ये काफ़ी सारे पोल्स हैं, तो यानी कि ये बहुत लो स्पीड का Hydro alternator है। ठीक है, क्योंकि डायमीटर ज़्यादा है तो सेलिएंट पोल स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं salient pole structure? Salient pole structure use करने की वजह से यहाँ आप देख सकते हैं ये सेलिएंट पोल स्ट्रक्चर है डायग्राम में। सेलिएंट पोल स्ट्रक्चर यूज़ करने की वजह से एक तो अमाउंट ऑफ आयरन कहाँ पर इन रोटर कोर रिड्यूस हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है, रोटर कोर लॉसेस भी रिड्यूस हो जाते हैं। ठीक है, पहला फ़ायदा तो ये हो रहा है सेलिएंट पोल यूज़ करने से। सेलिएंट पोल क्यों यूज़ करने पड़ रहे हैं? क्योंकि डायमीटर ज़्यादा है, नंबर ऑफ पोल्स ज़्यादा है। ठीक है, अब अगर मान लो कि एक कांस्टेंट फाइव एम फ्लक्स पर पोल मुझे चाहिए, कोई पर्टिकुलर वैल्यू या कुछ पर्टिकुलर ईएमएफ जनरेट करने के लिए एक particular value of flux पर पोल मुझे चाहिएगी, उस फ्लक्स पर पोल को जनरेट करने के लिए ये फॉर्मूला होता है। अब अगर आप देखिए इसमें कि डायामीटर अगर ज़्यादा है तो एल को कम होना पड़ेगा। यहाँ डी क्या है, डाया ऑफ रोटर, और एल क्या है? एक्सियल लेंथ। तो एक्सियल लेंथ बहुत छोटी होती है as compare to diameter of the rotor hydro alternators में, ठीक है ना। यहाँ आप देख सकते हैं क्या कि एक्सियल लेंथ छोटा है और डायमीटर बड़ा है, तो ये जनरली हॉरिजॉन्टली माउंटेड होते हैं, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं इस डायग्राम में बेसिक construction दिखाया हुआ है। ये बाहर का जो स्ट्रक्चर है ये तो क्या कहलाता है? स्टेटर, ये जहाँ दिखा रखा है एरो। रोटर जो रोटेटिंग बॉडी है, स्टेटर को हम आर्मेचर भी बोलते हैं क्योंकि अल्टीमेटली ईएमएफ का जनरेट होगा इस स्टेटर में। और इन कॉइल्स में फ्लो होने वाला करंट क्या है? मेन करंट। बाहर जिन पर स्टेटर की कॉइल्स लगी हैं या आर्मेचर कॉइल्स लगी हैं उसको अपन क्या बोलते हैं? कोर। ये अपना हो गया पोल पीस जिस पर कॉइल लगेगी रोटर में, फील्ड कॉइल्स। ये अपनी फील्ड कॉइल्स होगी, ये ये फील्ड कॉइल्स हो गई। फील्ड कॉइल्स को एक्साइट करने के लिए एक डीसी करंट दिया जाता है, ठीक है। सेम टाइप ऑफ टर्म्स आपको turbo alternator में मिलेगी, बस उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज है। वो क्यों है? क्योंकि turbo alternator जो वर्क करता है बेस्ट किस पे वर्क करता है? हाई स्पीड पे। क्यों? क्योंकि steam turbine high speed पर रोटेट कर सकती है। हाई स्पीड पर रोटेट करने की वजह से उसके नंबर ऑफ पोल्स और कॉइल्स कम है। अपन को पता है क्यों। इस फॉर्मूले से हम देख सकते हैं क्या कि अगर स्पीड ज़्यादा है तो नंबर ऑफ पोल्स कम होंगे, ठीक है। नंबर ऑफ पोल्स कम है तो डायमीटर ऑफ रोटर भी कम होगा। यहाँ आप देख सकते हैं ये डायमीटर है, as compare to hydro alternator diameter इसका बहुत छोटा है, क्योंकि जो नंबर ऑफ पोल्स अकोमोडेट कर रहे हैं इस बार वो क्या है? कम है, ठीक है। तो छोटा है तो सेलिएंट पोल बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वैसे ही कोर जो बनेगी रोटर की वो डाया में छोटी है, डाया में छोटी है तो आयरन का इस्तेमाल वैसे भी कम होना है और आयरन लॉसेस भी कम होंगे, ठीक है ना। दूसरी बात ये कि सिलेंड्रिकल रोटर क्यों चूज़ कराया हमने, क्योंकि अगर सेलिएंट पोल होता, salient pole and coils may get damage, at high speed. Centrifugal force के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। यहाँ भी अगर एक कांस्टेंट फ्लक्स पर पोल के लिए हम बात करें तो अगर लेंथ का पता करना है कि अब लेंथ कितनी होगी तो आप डायमीटर से देखिए, क्योंकि डायमीटर इसका छोटा है तो लेंथ, एक्शियल लेंथ इसकी बढ़ानी पड़ेगी आपको, इसलिए डायमीटर छोटा और एक्शियल लेंथ बड़ी होती है turbo alternator में। ये इसका स्टेटर है, आप इसे देख सकते हैं। इससे आइडिया आपको लग रहा होगा कि डायमीटर छोटा है और एक्शियल लेंथ बड़ी है, ठीक है, एक्शियल लेंथ ज़्यादा होती है। और जनरली इस तरह के जो अल्टरनेटर हैं माउंटेड वर्टिकल, मतलब एक्शियल लेंथ हॉरिजॉन्टल है और इसके डाया वर्टिकल है, जबकि अपन ने उसमें क्या देखा था Hydro alternator में डाया इस, डाया उसका हॉरिजॉन्टल था और एक्शियल लेंथ वर्टिकल थी, ठीक है। तो ये डिफरेंस है हमारा speed के बेसिस पर। दो तरह के जनरेटर्स होते हैं, Hydro alternator और turbo alternator. क्यों ये सेलिएंट पोल है हमने देखा, क्यों सिलेंड्रिकल रोटर है turbo alternator ये हमने देखा। आपको पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि three phase armature winding on stator और डीसी फील्ड वाइंडिंग रोटर पे क्यों रखी गई। Thank you.